प्रिय बापू और बापू के प्रिय हम सब, मैं वहाँ से यहाँ तक आ रहा था तो बोलना चाहता था कि इस नाचीज को थोड़ी सी जगह चाहिए, क्योंकि इतना हल्का फुल्का सा मेरा और सब लोगों का शरीर है कि वैसे हम जगह तो रोकते नहीं हैं, हवा रोकते हैं सिर्फ। दो तीन बातें जैसे बापू ने अचानक बताया तो मन में जो है वो बताऊं। आज सुबह को हमने देखा कि एक घंटे में व्यासपीठ का मूड कैसे कैसे बदलता रहा। मैं समझता हूँ आप सब ने भी नोटिस किया होगा। दस बजे तो ऐसा लगता था कि जितने आंसू अंदर हैं वो आज बाहर उमड़ जाएंगे, लेकिन आधे घंटे के बाद हमको मालूम पड़ा कि वो आंसू संगीत की तर्ज में बदल गए हैं और पूरा पंडाल साथ में गाने लगा था। शायद ऐसी बारी बहुत कम आती है और जब आती है तब हम है, वो हमारे जीवन का एक सद्भाग्य है। ऐसा मेरा अनुभव बोलता है। I think you also agree to the same point. मैं एक दूसरी बात बताऊं बापू, दो दिन से मैं ये एक्सपीरियंस कर रहा हूं कि जो कुछ फील हम कर रहे हैं वो दूसरे दिन आप बोल रहे हैं। It may be my own experience और my own feeling, may not be for all, but I am sure that what I am experiencing since last two days, I am finding the same points in the early morning by Bapu from the Vyaspith. So whatever he said in the past kathas, that if you surrender to your Buddha Purush with totality, he will be with you at every time. वो आपके साथ रहेंगे। मैं एक बात आधार के साथ बताऊं, क्योंकि अभी लोग बापू के पास से भी आधार मांग रहे हैं। ये जमाना ही आधार कार्ड का चला है। वैसे वीरपुर में तो बापू ने कहा था कि राम कथा खुद ही आपका आधार कार्ड है, लेकिन बापू आपने बताया था ओशो का रेफरेंस करके भूरीबाई और एक और संत के बारे में, और आपने कहा कि वो इतना कहा कि एक प्रगट है और दूसरा प्रगट नहीं है, लेकिन वो भी वही स्तर पे हैं। तो उसी दिन मैं अभी जो पढ़ रहा था उसमें विनोबा जी ने अपने पिताजी के बारे में यही बातें लिखी थी, word to word the same. Vinoba ji के जो पिताजी थे, आपको मालूम होगा विनायक भावे विनोबा जी महाराष्ट्र के थे, ऐसा कहना अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो महाराष्ट्र के थे नहीं, पूरे जगत के थे, जिसका रेफरेंस आज बापू ने जय जगत करके बोला था, मंगलाचरण के वो आचरण तो दिए थे उसमें। तो वो विनोबा जी के पिताश्री बहुश्रुत विद्वान थे, ऐसे विद्वान थे कि वो संगीतकार थे, कथाकार थे, टीचर थे, गणितज्ञ थे, व्यास थे, सब कुछ कर रहे थे। तो उनका जब देहावसान हुआ तो विनोबा जी ने श्रद्धांजलि में लिखा कि बाबा कोई विख्यात आदमी नहीं थे, लेकिन बहुत महान से महान अप्रसिद्ध पुरुष हो गए हैं, उसमें से एक पुरुष वो थे। What yesterday Bapu referred कि कई लोग ऐसे होते हैं कि जो अप्रगट है लेकिन वो भी महान थे। The same was referred by Vinoba ji in case of his own father. एक बात साथ में बता के मैं मेरे बात को विराम करूंगा। I am very happy to listen from Bapu about nurturing of your child. मैं ऐसा समझता हूं कि भारतवर्ष में या पूरे विश्व में आज एक ही क्राइसिस है, तो वो क्राइसिस वो है कि हम हमारे बच्चे को पूरा समय नहीं दे पा रहे हैं। मेरे को याद है, मैंने लंदन में भी बापू को मानस विस्मय के लिए एक चिट्ठी भेजी थी, वो अभी भी बाकी है। We are all waiting for that कथा। ये विस्मय ये है जो बच्चे के पास अकबंद है, लेकिन वो विस्मय हम जल्दी से लुटा दे रहे हैं। I already referred at that time कि रामचरित मानस में इतने सारे विस्मय पड़े हैं कि एक के बाद एक खोला जाए तो ये नेक्स्ट जनरेशन को चमत्कार लगेगा। They are not able to believe कि ऐसा कुछ होता है और हुआ होगा। तो जो बच्चों को परवरिश की बात है, खास करके माताओं के बारे में, वो बापू अच्छी तरह से कह रहे हैं। उसमें मैं दो छोटे प्रसंग आपके सामने विनोबा जी के जीवन से रखना चाहूँगा। ये बहुत फेवरेट प्रसंग है। उनका बहुत अच्छा सा परिवार था, चार भाई बहन थे और माताजी पूरी धर्मपरायण थी। लेकिन विनोबा जी का पूरा जो घड़तर जम जिसको बोलते हैं, पूरा परवरिश जो किया वो माताजी ने किया। और उनकी माँ ने ऐसे उनको बड़ा किया कि बाद में बड़े होने के बाद जो कदम विनोबा जी ने उठाए वो बचपन में उनकी माता के द्वारा किया गया था।
Some journalist asked a question to Vinoba when he was in Bhudan Yatra. आप सबको मालूम होगा कि विनोबा जी ने भूदान यात्रा की थी, 72,000 किलोमीटर्स वो पैदल चले थे। બોતેર હજાર, ગુજરાતીમાં જેને બોતેર હજાર કિલોમીટર એ જાતે ચાલ્યા, તેર વર્ષ સુધી ચાલ્યા, कंटिन्यूअस थर्टीन इयर्स चलते रहे और 42 लाख एकड़ जमीन उसको भूमि में दान में मिली थी। 42 एकड़ लैंड, लाख एंड जमीन दान में, उसको बोलते थे भूदान। भू मीन्स जमीन, जमीन का दान। जर्नलिस्ट ने पूछा कि ये बात आपके मन में कैसे आई कि ऐसा कोई आंदोलन या प्रवृत्ति शुरू की जाए भूदान की, कैसे आपने ये तय किया? उनका जवाब बहुत अच्छा था। उन्होंने कहा ये आज की बात नहीं है, हम जब छोटे थे तो हमारे घर में वृक्ष लगे हुए थे, उसमें एक फणस जिसको हम बोलते हैं, I am not sure about the कटहल, okay, jackfruit, it is there in Kerala, okay, हाँ, ए बिग फ्रूट, या वो उनका एक बड़ा सा वृक्ष था और सभी बच्चे देखते थे कि उनके ऊपर फ्रूट अभी आ रहे हैं, एक के बाद आ रहे हैं। तो रोज उठ के बच्चे पहले बगीचे में जाते थे और देखते थे कि वो बड़ा हो गया, खाने के लायक हो गया, क्योंकि पकेगा, पकेगा तो हमारे पास आएगा। ऑल वेर वेटिंग। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि विनोबा, जिसको माँ विनया कहती थी, उसने कहा विनया देखो वो फ्रूट तो अभी पक गया है। तो उसने बोला कि माँ उतार के हम सब खा जाएं? उसने बोला नहीं, ऐसा नहीं करते, तुम पहले तय करो कि तुम्हें देव बनना है या राक्षस बनना है। ये माता जी का प्रश्न था। कैसे माँ अपने बच्चे के साथ संस्कार या मूल्य के लिए पेश आ सकती है, उनका ये उदाहरण। तो बच्चों ने पूछा ये फल खाने की बात में देव और राक्षस कहाँ से आ गए? फल देना है तो दो, वरना ये बात छोड़ो। उन्होंने बोला नहीं, पहले तुम पसंद करो क्या बनना चाहोगे, देव या राक्षस। तो विनया ने प्रश्न किया कि देव क्या होते हैं, राक्षस क्या होते हैं, वो पहले बताओ, बाद में हम तय करेंगे। उन्होंने कहा आपको मालूम नहीं। तो भाई ने बोला कि जो स्वर्ग में रहते हैं वो देव होते हैं और जो नरक में रहते हैं वो राक्षस होते हैं। माँ ने तुरंत कहा नहीं, ऐसा नहीं है, देव और राक्षस सब स्वर्ग में धरती पर ही रहते हैं, कोई स्वर्ग नरक में रहता नहीं, ऐसा कुछ है नहीं। यहाँ जो रहते हैं वो ही देव है और यहाँ जो रहते हैं वो ही राक्षस है। तो विनोबा जी ने प्रश्न किया ऐसा कैसे हो सकता है, एक पृथ्वी पे दोनों कैसे रह सकते हैं?
उन्होंने बताया कि जो अपने में से किसी को देना पसंद करता है वो देव बन के रहता है, और जो अपना भी अपने पास रख लेता है वो राक्षस बन के रहता है। बोलो तुम क्या बनना पसंद करोगे? तुरंत ही बच्चों ने बोला हम देव बनना पसंद करेंगे। तो देव बनना है तो ऊपर से जो फल नीचे आएगा वो पहले बांटा जाएगा। All agreed to that point because the convincing matter was already conveyed by mother to the children very beginning. पहले से बता दिया गया था, पहले से कन्विंस कर दिया गया कि बांटना पड़ेगा। बच्चे समझते थे कि हम चार बांट लेंगे, पांच बांट लेंगे, लेकिन जैसे फल नीचे उतरा, छोटी-छोटी कटोरी लगी और उनकी माताजी ने छोटी-छोटी पेशियां चार पांच कटोरी में रखी। जैसे उठाया ऐसा ही बोला ठहरो ठहरो ठहरो, बांटने का मीनिंग क्या है? हम खा ले वो बांटना तो नहीं है। ये जो वृक्ष है वो पड़ोस वाले ने भी देखा है, ये बगल वाले ने भी देखा है, तो बेहतर वो होगा कि कटोरी लेके पहले पड़ोस में जाओ और वहां जाके दे के आओ, बाद में तुम्हारे लिए खाने का होगा। विनोबा जी ने जर्नलिस्ट को कहा कि दे ते देव અને राखे ते राक्षस। ये मीनिंग जो मैंने पहले से मेरी माँ से जाना था, उसमें से मेरे को विचार आया कि जो आपके लिए नहीं है वो किसी को दे देना चाहिए। उसमें से मैंने विचार रखा कि आपकी परवरिश के लिए जितनी जमीन है वो रखो, बाकी निदान करो। तो लोगों ने ये समझ लिया कि ये तो बुरी बात नहीं है और भूदान करना शुरू कर दिया। 48 लाख एकड़ जमीन इसी परवरिश से आई जो माँ ने देव और राक्षस के बीच की जो डिफरेंस था वो क्लियर किया था बचपन में। मैं आगे बहुत कहना नहीं चाहूँगा क्योंकि बहुत सी बातें हैं, लेकिन दो तीन बातें जो बापू बता रहे हैं, स्मित, स्नेह और समय, ये तीन बातें, वो पूरा समय हमारे बच्चों के लिए हम यदि नहीं निकाल पाएंगे तो बाहर के जो वायरस है, they are waiting to catch our new generation. एक ऐसा थियरी बना है कि यदि आप आपके बच्चों को विज्ञान नहीं समझा पाओगे तो वो विकृति तुरंत समझ पाएंगे। That's why it is our responsibility to convince them what is the science of the matter. Science means what is the religion of the matter. Religion means वो मैटर कैसे बना है, किसने बनाया है, अस्तित्व का उसमें क्या रोल है, ये नहीं तय कर पाओगे तो जैसे चाइना में हुआ वही हो जाएगा। जो नहीं खाया जाता वो नहीं खाना चाहिए, जो खाया जाए वो ही खाना चाहिए।
ये बातें हमें बचपन से सिखानी चाहिए। अभी माएँ बहुत लाड से बोलती है कि मेरा बच्चा तो पनीर के बिना कुछ खाता ही नहीं है, इतना एडवांस हो गया है। वो एडवांस नहीं हुआ है, आप पीछे चल रहे हैं, क्योंकि उनको समझना चाहिए कि भिंडी भी खाने की आइटम है और भाजी भी खाने की आइटम है। जितना ग्रीन खाओगे उतना अपनी दृष्टि अच्छी बनाओगे। ये कहेगा कौन? बाहर वाला कोई कहेगा? Are you waiting for others to teach your child? Child is yours, वो आपका बच्चा है। एक दफ़ा विनोबा जी के पिताश्री आए, वो बड़ौदा रहते थे, तो वो अपने साथ दिवाली की मिठाई लेके आए। हर दफ़ा आते थे और उन्होंने आके एक बॉक्स खोल के दिया कि ये दिवाली की मिठाई है। बच्चे दौड़े, बॉक्स खोला तो उसमें से मिठाई निकली। बच्चे की परवरिश ऐसी थी कि बच्चे बॉक्स लेके माँ के पास गए कि माँ देखो ये पिताजी मिठाई लेके आए हैं। और माँ ने अंदर से रेप खोल के दिया, ये बाल रामायण है, ये बाल महाभारत है और ये बाल भगवत गीता है। आप तीनों के लिए दिवाली की इससे बड़ी मिठाई कौन हो सकती है? विनोबा जी ने लिखा है, ये तीन का नाम मैंने पहली दफ़ा दिवाली की मिठाई के तौर पे जब अपने पास लिया तब पूरी ज़िंदगी में उनके साथ जीता रहा। मैं विनोबा जी को आधार इसलिए रह रहा हूँ कि उनकी सवा सौवीं जन्म शताब्दी चल रही है। 125th birth anniversary is going on of Vinoba Bhave, and I, I, am, I know that Bapu is very well versed about it. मेरे को मालूम ये सब बातें बापू को मालूम है। वैसे भी सब कुछ बापू को तो मालूम ही है, लेकिन हम छोटे बच्चे इसलिए हैं कि हमको भी अच्छा लगता है जब कोई वडिल, वडिल के पास उनकी जानी पहचानी बात हम हमारी भाषा में रखे, इसीलिए मैंने रखा है। एक छोटा सा सूत्र कह के मैं मेरा काम पूरा करूंगा, और वो सूत्र हमारे लिए बहुत ही आधारभूत है। उनको जब पूछा गया कि आप इतना सब घूमते हो, 72,000 किलोमीटर्स आप चले हो, 13 साल चलते रहे, तो क्या पाया, आप कैसे घूमे? उनका जवाब था, हमें घुमाने वाली चीज़ न ज्ञान है, न हमारा त्याग है और न हमारा फकीरी बाना है। हमें घुमाने वाली चीज़ तो रहम, हमदर्दी और करुणा है। ये रहम, हमदर्दी और करुणा, वो ही हमारा सत्य, प्रेम और करुणा। Thank you very much.